जय श्री कृष्णा दोस्तों, bssharmafamily में आपका स्वागत है। दोस्तों, शिवरात्रि का दिन बहुत ही शुभ और श्रेष्ठ दिन माना जाता है। इस दिन देखिए भगवान शंकर का अर्धरात्रि के समय जन्म हुआ था, शिवलिंग के रूप में इन्होंने अवतार लिया था और ये दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। और इस दिन भगवान शंकर और माता पार्वती का मिलन का दिन माना जाता है, क्योंकि इनका विवाह हुआ था इस दिन। दोस्तों, अगर शिवरात्रि के दिन अगर आपको स्वप्न में भगवान शंकर से संबंधित ये वस्तुएं दिखाई देती हैं तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। माना जाता है जो भी मनोकामना के लिए आप भगवान शंकर का पूजन कर रहे हैं या जो दंपति संतान सुख के लिए इच्छा रखते हैं, भगवान शंकर का पूजन कर रहे हैं और आपको रात्रि के समय ये चीज़ें स्वप्न में दिखाई देती हैं तो बहुत ही शुभ माना जाता है। माना जाता है कि आपकी जो मनोकामना है बहुत ही शीघ्र पूरी होने वाली है। तो दोस्तों, अगर रात्रि के समय अगर आपको भगवान शंकर से संबंधित ये वस्तु दिखाई दे, खासकर देखिए शिवरात्रि के दिन यानी रात्रि के समय जब आप सो रहे हैं उस समय पर अगर आपको ये चीज़ें दिखाई देती हैं तो बहुत ही शुभ माना जाता है। दोस्तों, अगर आपको स्वप्न में देखिए शिवलिंग के दर्शन होते हैं या शिवलिंग पर आप मतलब जल चढ़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं या आपको शिवलिंग पर काला सर्प दिखाई देता है तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसे ही दोस्तों, अगर आपको स्वप्न में गणेश जी के दर्शन होते हैं, डमरू दिखाई देता है या नंदी बाबा आपको दिखाई देते हैं, भगवान शंकर के प्रिय जो फल हैं जैसे धतूरे का फल, बेर फल, बेल फल या बेर पत्र अगर आपको दिखाई देता है या भगवान शंकर की आपको छवि दिखाई देती है या भगवान शंकर का आपको त्रिशूल दिखाई देता है तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। माना जाता है कि आपकी जो मनोकामना है वो शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, आप किसी के लिए भी भगवान शंकर का पूजन किया है या आपने किसी नौकरी के लिए, विवाह के लिए या संतान के लिए अगर आपने उनका पूजन किया है, किसी भी मनोकामना के लिए अगर आपने भगवान शंकर का पूजन किया है और रात्रि में अगर आपको ये वस्तुएं स्वप्न में दिखाई देती हैं तो ये बहुत ही शुभ मानी जाती है। मानी जाती है कि शीघ्र ही आपकी जो मनोकामना है वो पूरी होने वाली है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।